Assalamu Alaikum dear student, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि सभी स्टूडेंट खैर वाफ़ियत से होंगे। फाइनली मैं हाजिर खिदमत हूं लेक्चर नंबर फोर के साथ। जैसे कि आपको पता होगा हम लोगों का Hissa nazam चल रहा है और हम लोग एक से लेकर तीन चैप्टर तक बिल्कुल कंप्लीट कर चुके हैं। आज की इस क्लास में चैप्टर नंबर फोर को हम लोग पूरा एक्सप्लेन के साथ ऑब्जेक्टिव एंड चैप्टर को जो है हम लोग थोड़ा एक्सप्लेन करके पढ़ने जा रहे हैं। ठीक है, फाइनली हम लोग स्टार्ट करते हैं। चैप्टर नंबर फोर का नाम है आपका मुतशायर, यानी मुतशायर का मतलब क्या होता है? बनावटी शायर। ठीक है, मुतशायर का मतलब क्या होता है? बनावटी शायर। और इनके मुसन्निफ़ की बात करें, ज़फ़र कमाली है। कौन है इनके मुसन्निफ़? इनके राइटर, इनके लेखक हैं ज़फ़र कमाली। थोड़ा सा हम लोग ज़फ़र कमाली के बारे में जान लेते हैं, उसके बाद फिर सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को हम लोग सॉल्यूशन करेंगे। आइए सबसे पहले जानते हैं नज़्म मुतशायर के खालिक यानी इनके मुसन्निफ़ जो है ज़फ़र कमाली ऐसे फ़नकारों में शामिल हैं जो शायर गोई और तनकीद व तहकीक दोनों शोबों में एतबार रखते हैं। ठीक है, एतबार रखते हैं। इन किताबों में ज़रीफ़ाना शायरी का मजमुआ, ज़राफ़त नामा, बच्चों से मुताल्लिक़ शायरी का मजमुआ, बच्चों का बाग़। ठीक है, बच्चों से मुताल्लिक़ शायरी का मजमुआ बच्चों का बाग़ और तहकीक तनकीद किताब मुता मुताल्लिक़ात अहमद जमाल पाशा गुज़श्ता दिनों शाये हुआ, शाये होकर जो है ख़राज तहसीन हासिल करने में कामयाब रहीं। ठीक है, वह ज़किया आफाक इस्लामिया कॉलेज सीवान में फ़ारसी ज़ुबान व अदब के उस्ताद हैं। वह सीवान के करीब रानीपुर गांव में, कह रहा है कि रानीपुर गांव गांव में जो है तेरह अगस्त उन्नीस सौ उनसाठ को पैदा हुए थे। तेरह अगस्त उन्नीस सौ का पैदा हुए थे, उनसाठ ईस्वी में पैदा हुए थे। ठीक है, तो ये है ज़फ़र कमाली। और ये कौन कैसे शायर हैं? मुतशायर हैं, यानी मुतशायर का मतलब होता है बनावटी शायर। ठीक है, अब मैं आप लोगों को एक चीज़ बताना चाहूँगा, मुसद्दस किसको कहते हैं? जो छः मिसरों पर जो शेर लिखे जाए वैसे शेर को हम लोग क्या कहते हैं? मुसद्दस कहते हैं। तो ये जो है मुतशायर, ये जो नज़्म लिखी गई है ये मुसद्दस पे लिखी गई है और आप लोग देख लें एक बार कैसे मुसद्दस पे लिखी गई है। सबसे पहले तो आप लोग देख लें ज़फ़र कमाली जो लिखे हैं ज़रीफ़ाना नज़्म लिखे हैं और नज़्म का नाम है मुतशायर। जैसे देख पा रहे होंगे, अगर शेर कहता नहीं मैं तो क्या है, मेरे नाम नामी का शहरा बड़ा है। ठीक है, इनायत है लोगों की, जूदो अता है, ये उर्दू का सदका है, फ़ज़ल खुदा है। और नहीं तेल गरचे चिराग़ सुखन में, बुलावा है फिर भी हर एक अंजुमन में। देखिए दो शेर यहाँ पे आपको देखने के लिए मिला, दो शेर यहाँ पे और दो शेर यहाँ पे, टोटल मिला के आपका कितना हुआ शेर? छः शेर हुआ, सॉरी छः शेर नहीं हुआ, छः मिसरा हुआ। ठीक है, और कितना शेर हुआ? तीन शेर हुआ। ठीक है, तो छः मिसरों पर मुस्तामल नज़्म को क्या कहते हैं हम लोग? मुसद्दस कहते हैं। तो अगर आप लोगों को क्वेश्चन आ जाए कि मुतशायर जो है किस आ, इसमें लिखी गई है, तो आप लोग बताना कि ये मुसद्दस में लिखी गई है। थोड़ा सा मैं तर्ज के साथ पढ़ के आप लोगों को बता रहा हूँ, ध्यान से सुनेंगे।
कि अगर शेर कहता नहीं मैं तो क्या है, अगर शेर कहता नहीं मैं तो क्या है, मेरे नाम नामी, मेरे नाम नामी का शोहरा बड़ा है, मेरे नाम नामी का शोहरा बड़ा है। और इनायत है लोगों, इनायत है लोगों की जूदो अता है, ये उर्दू का सदका है फ़ज़ले खुदा है, ये उर्दू का सदका है फ़ज़ले खुदा है। बस यहीं तक हम लोग रहने देते हैं, नहीं तो ज़्यादा लंबा टाइम हो जाएगा। आइए फाइनली हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कवर करते हैं। ये पूरा आप लोग एक बार देख लेना इस नज़्म को, अगर आप लोग देखना चाहते हैं। अगर आप लोग अभी तक फॉलो नहीं किए मेरे ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल को, सर्च करना टेलीग्राम पे जाकर के AS URDU Education, आप लोगों को मेरा ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। अगर वहाँ से नहीं मिल रहा है, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा हूँ, आप लोग उस लिंक से, लिंक के माध्यम से भी ज्वाइन हो सकते हैं टेलीग्राम चैनल पर, ठीक है। चलिए यहाँ पे आप लोग माना को पढ़ लेना, देख लीजिए। मुतशायर का मतलब होता है जो शायर ना हो मगर शायर बनता हो, ठीक है। बनावटी शायर को क्या कहते हैं? मुतशायर कहते हैं, ठीक है। और नाम नामी का मतलब होता है मशहूर व मारूफ। और बाकी के सारा वर्ड और मीनिंग दिया हुआ है, आप लोग देख लेना एक बार। हम लोग फटाफट से आते हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को, ये सारा चीज़ आप लोग पढ़ लेना, मैं टेलीग्राम पे सेंड कर दूंगा, ठीक है। आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को। देखते हैं चैप्टर नंबर फोर का नाम है मुतशायर और इनके मुसन्निफ़ हैं ज़फ़र कमाली। सबसे पहला क्वेश्चन है मुतशायर, मुतशायर जो है किस काम से नहीं थकता है? तो मुतशायर किस काम से नहीं सक-, थकता है? कुछ स्टूडेंट कह रहे थे कि सर हम लोगों को जवाब देने का टाइम नहीं दे रहे हैं, ठीक है, थोड़ा सा मैं टाइम देता हूँ, ऑप्शन जब तक ले रहा हूँ और आप लोग जवाब दें। देखिए शायरी सफ़र, अ, सफ़र से, जी हुजूरी से, या फिर इनमें से कोई नहीं। आपका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी होगा, जी हुजूरी से नहीं थकता है, ठीक है। दूसरा नंबर क्वेश्चन है ज़फ़र कमाली की पैदाइश कब हुई? ऑप्शन है उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ अट्ठावन, उन्नीस सौ उनसाठ और उन्नीस सौ साठ। आपका सही आंसर क्या होगा? फटाफट पहले आप लोग बताएंगे। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ उनसाठ ईस्वी। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ उनसाठ ईस्वी, ठीक है। तीन नंबर क्वेश्चन पूछ रखा है ज़फ़र कमाली की पैदाइश किस गांव में हुई? देखिए रानीपुर, रानी गोदा, रांजी, रानीगंज, रानीनगर, आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा रानीपुर, ठीक है। चार नंबर क्वेश्चन है ज़फ़र कमाली के बच्चों से मुतालिक शायरी का मजमुआ इनमें कौन है? तो आप लोगों को जवाब मालूम होगा, फटाफट बताना क्योंकि मैं पहले ही स्टार्टिंग में ही बता चुका हूँ आप लोगों को सारा चीज़। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, बच्चों का बाग, ठीक है।
पाँच नंबर क्वेश्चन है, जो बनावटी शायर हो उसे क्या कहते हैं? मुतशायर, यतशायर, नौर शायर, शायर। आपका सही आंसर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए यानी मुतशायर। अगला सवाल छः नंबर पे, मुतशायर किस हैयत में लिखी गई है? मैं अभी अभी लास्ट में रिपीट करा के आ रहा हूँ आप लोगों को। मुखम्मस, मुसद्दस, मुसल्लस, रुबाई। आपका चार मिसरों पर जो होता है वो रुबाई होता है और मुखम्मस तो इसको जाने देते हैं हम लोग हम लोग ज़्यादा फोकस करते हैं आपका ऑप्शन नंबर बी पे, मुसद्दस जो कि छः मिसरों पे होता है, ठीक है। देखिए सात नंबर क्वेश्चन है, मुतशायर किस तरह की नज़्म है? सोफियाना, ज़रीफ़ाना, रोमानी, फ़लसफ़ियाना। आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ज़रीफ़ाना नज़्म है मुतशायर, ठीक है। आठ नंबर क्वेश्चन है, मुतशायर, एक मिनट क्या हो रहा है आज, हाँ आठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं, मुतशायर किस, मुतशायर की जो है किस चीज़ में निराला असर है? अलड़ में, बटर में और कटर में, शटर में। आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा बटर में, ठीक है। नाइन नंबर क्वेश्चन पूछ रखा है, मुतशायर का यार कौन है? जो तकरीर, जो जो है तकरीज़ लिख दे, जो तज़मीन लिख दे, जो गमगीन हो, इनमें कोई नहीं। आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, जो तज़मीन लिख दे, ठीक है। दस नंबर सवाल है, ज़फ़र कमाली की कौन सी नज़्म आपके निसाबी किताब में शामिल है? काफ़ी इजी क्वेश्चन है। मुतशायर बरके कलीसा गुफ्तगू खेती, मैं जवाब देने का टाइम दे रहा हूँ इसलिए थोड़ा सा लेट कर रहा हूँ। आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा मुतशायर। ग्यारह नंबर क्वेश्चन, ज़फ़र कमाली के ज़रीफ़ाना शायरी का मजमुआ का उन्वान क्या है? आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा ज़राफ़त नामा हो जाएगा। बारह नंबर क्वेश्चन पूछ रखा है, ज़फ़र कमाली किस कॉलेज में उस्ताद हैं? Millat college, oriental oriental college Patna, Mirza Ghalib college Gaya, Zakia Afaq Islamia college Siwan. आपका सही आंसर की बात करें ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा ज़किया आफाक इस्लामिया कॉलेज सीवान, ठीक है। तेरह नंबर क्वेश्चन पूछ रखा है, ज़किया आफाक इस्लामिया कॉलेज में ज़फ़र कमाली किस शोबे में लेक्चर लेक्चरर हैं? ठीक है, उर्दू, फ़ारसी, अरबी और अंग्रेज़ी। आपका क्या होगा सही आंसर फटाफट बताना पहले आप लोग। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आपका फ़ारसी हो जाएगा, ठीक है। चौदह नंबर क्वेश्चन पूछ रखा है, ज़किया आफाक इस्लामिया कॉलेज कहाँ है? दरभंगा, किशनगंज और भागलपुर, सीवान। आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी यानी सीवान हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन पूछ रखा है, नज़्म मुतशायर किसकी तख्लीक है? ज़फ़र कमाली, अकबर इलाहाबादी, दिलावर फ़गार, रज़ा नाकवी वाही। आपका क्या हो जाएगा सही आंसर पहले आप लोग बताना। सही आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ज़फ़र कमाली हो जाएगा, ठीक है। सोलह नंबर सवाल पूछ रखा है, मुतशायर की नज़्म में नज़र में गमख्वार कौन है? अफसाना निगार, पिरोडी निगार, कसीदा निगार, मसनवी निगार। आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा पिरोडी निगार, जो पिरोडी लिख दे, ठीक है। अब देखिए सत्रह नंबर क्वेश्चन फटाफट देखते हैं, जो पिरोडियाँ लिख दे वह शायर का कौन है? आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा गमख्वार, क्योंकि क्वेश्चन इजी है, टाइम ज़्यादा लेना मुनासिब नहीं समझता हूँ, ठीक है। अठारह नंबर क्वेश्चन, मुतशायर किसको अपना सरदार मानता है? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा जो दीवान लिख दे। यहाँ पे जो जो है कट चुका है, जो होगा यहाँ पे क्या है, जो दीवान दे दे, ठीक है, लिख दे नहीं, जो दीवान दे दे। अब उन्नीस नंबर क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है, उन्नीस नंबर क्वेश्चन पूछ रखा है, मुतशायर अफसर से किस कदर ज़्यादा कमाता है? दो गुना, चार गुना, तीन गुना या फिर पाँच गुना? फटाफट बताना आप लोग, थोड़ा सा टाइम दे रहा हूँ इस क्वेश्चन में मैं आप लोगों को, ठीक है। इसका सही आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, दो गुना ज़्यादा कमाता है। फाइनली हम लोगों का चैप्टर नंबर फोर भी कंप्लीट हो चुका है।
कैसा लगा आप लोगों को आज का ये क्लास? अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगा है वीडियो को लाइक करके अपने सभी फ्रेंड तक शेयर कीजिएगा। मिलते हैं एक अगली के सेशन में, जब तक के लिए खुदा हाफिज़, अल्लाह हाफिज़, जय हिंद, जय भारत।